बदलना कौन चाहता है? मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो क्या आपके पर्सन आपसे नाराज है और नाराजगी के पीछे की वजह क्या है, रीजन क्या है, कारण है और, और ये नाराजगी इनकी कब तक खत्म होगी? जी हाँ, इसी पर आज की बहुत स्पेशल रीडिंग मैं कर रही हूँ पिक अ कार्ड के फॉर्म में। तो गाइस आपको चुनना है अपने पर्सन के नाम का पहला अक्षर जो रखा हुआ है मैंने दो पाइल में, और आपको एक दो में से एक पाइल को सेलेक्ट करना है, ठीक है। हर रिश्ते में होता यह है कि एक पार्टनर दूसरे को समझ नहीं पाता। कभी-कभी हम खुद गलत होते हैं पर हमें लगता है कि सामने वाला इंसान गलत है। क्या पता आपकी किसी बात से उसको ठेस पहुंची है, क्या पता वो किसी बात को लेकर आपसे उखड़ा हुआ है, नाराज़ है। तो क्या नाराज़गी के पीछे की कोई बहुत बड़ी वजह है? और ये, ये भी देखना ज़रूरी है कि ये व्यक्ति आपसे नाराज़ है या फिर नहीं, ठीक है। और कब तक इसकी जो है नाराज़गी ख़त्म होगी, कब ये आपके साथ बात करेगा, कब ये कांटेक्ट में आएगा, कब रिलेशनशिप का समाधान ये व्यक्ति करेगा। तो इन सारी चीज़ों को लेकर ही आज की prediction होने वाली है। आप प्रेयर्स, मैनिफेस्टेशन, पॉजिटिविटी, दुआओं के साथ, विशेष के साथ जो है इस रीडिंग को देखिएगा। इस पाइल नंबर वन में है ए से लेकर एम तक जिनके पर्सन का नाम आता है, आप चुनिए पाइल नंबर वन को। दिसंबर का महीना चल रहा है, देखते हैं कि दिसंबर के महीने में इस व्यक्ति की नाराज़गी खत्म होगी। पाइल नंबर टू में है अल्फ़ाबेट्स एन से लेकर जेड तक, तो आप पाइल नंबर टू को भी सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपके पर्सन का नाम जो आपके दिमाग में है, जो आपके दिल में है, उसके नाम का अक्षर अगर पाइल नंबर टू में है तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए। तो गाइज आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। कुछ जानकारी आपको देना चाहूँगी कि मैं बिल्कुल पर्सनल रीडिंग नहीं करती हूँ, तो मेरे नाम पर जो है किसी और को चंदा मत दे आना, ठीक है गाइज। किसी और को जो है, अ, पैसे वगैरह मत दे देना। मैंने कभी पर्सनल रीडिंग नहीं की है और मुझे उतना वक्त मिलता भी नहीं है, आप जानते हो इस बात को। तो इस छोटी सी जानकारी के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन की रीडिंग से। तो जिन्होंने भी चुना है pile number one, alphabet A से लेकर <clears throat> एम तक, देखते हैं कि क्या ये व्यक्ति आपसे नाराज़ है या बात कुछ और है। सबसे पहले आज यूनिवर्स की तरफ से ही हम इनके लिए कुछ मैसेज लेंगे, देखते हैं क्या निकल कर आता है। क्या आपने इस व्यक्ति का दिल दुखाया है या आपने हर्ट किया है इस व्यक्ति को, या फिर ये व्यक्ति खुद से ही नाराज है।
डेथ की एनर्जी आई है, नंबर थर्टीन का कार्ड निकल कर आया है। <clears throat> नंबर टू की एनर्जी सिजोफ्रेनिया निकल कर आई है। And we have the number five outsider की एनर्जी। इन तीनों कार्ड्स को देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि ये व्यक्ति आपसे नाराज़ है। यहाँ पर तो कुछ और ही कहानी चल रही है, कुछ और ही सीक्वेंस चल रहा है गाइस। तो क्या है, नंबर फाइव टू, नंबर थर्टीन और नंबर फोर्टीन की एनर्जी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इंटीग्रेशन का card bottom of the deck में आपके लिए आया है निकलकर। तो इन कार्ड्स को देखकर ऐसा लग रहा है कि जो हुआ जैसे हुआ इसे होना ही था, क्योंकि डेथ का कार्ड यही बताता है कि रिश्ते को बदलाव की ज़रूरत थी, आपके पर्सन के अंदर बदलाव की ज़रूरत थी, शायद आपके अंदर भी बदलाव की ज़रूरत थी। कुछ तो टूटा फूटा या कुछ तो छूटा हुआ रह गया है पास्ट कर्मा में, जिसका असर जो है इस लाइफ में आप दोनों को होना, आप दोनों के साथ हो रहा है। रिलेशनशिप का जो अंजाम हुआ है वो अभी दिखता है कि बिल्कुल मुरझाया हुआ है, ख़त्म सा हुआ है, डेड एंड पर जाकर आप दोनों का रिश्ता पहुंच गया है, जिसके जो है वापस शुरू होने की या वापस स्टार्ट होने की आप दोनों को कोई गुंजाइश नहीं नज़र आ रही। पर यही तो होता है ईश्वर का चमत्कार, या इसे ही तो हम कहते हैं ईश्वर का खेल, कि जहाँ पर इंसान की हदें ख़त्म हो जाती है, जहाँ पर इंसान की सोच ख़त्म हो जाती है, वहीं पर ईश्वर का अपना अलग सा जो है काम चल रहा होता है, अलग सा प्रिपरेशन चल रहा होता है, अलग सा जो है कुछ और ही उनकी जो है प्लानिंग चल रही होती है। तो डेथ का ये कार्ड बताता है कि एंडिंग भी हो गई, ख़त्म भी हो गया, टूट भी गया, फूट भी गया, पर इसे फिर से जो है जोड़ा जाएगा, यानी कि फिर से रिलेशनशिप में आगे आने के लिए जो है आप दोनों को फिर से रास्ते, आप दोनों के सामने रास्ते ईश्वर खुद बनाएंगे, ठीक है। तो कुछ कर्मा है और कुछ जो है अनुभव के लिए है, कुछ बदलाव के लिए जो इस रिश्ते में बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। बदलाव के साथ ही इस रिलेशनशिप को आगे जो है ईश्वर लेकर जाना चाहते हैं, समझ गए। तो ये पहला आप दोनों के रीबर्थ को दिखा रहा है रिलेशनशिप के। दूसरा सिजोफ्रेनिया यहाँ पर आया है। डेफिनेटली इन कार्ड्स को देखकर ऐसा नहीं लगता कि ये व्यक्ति किसी भी मायने में आपसे नाराज़ है। इस व्यक्ति को तो एक डर सताता है, इस व्यक्ति को एक डर के साए ने कहीं ना कहीं कैद कर रखा है अपने अंदर, ऐसा लग रहा है। सिजोफ्रेनिया एक बीमारी, एक ऐसा ऐसा रोग है, एक इंसान के दिमाग में पनपने वाला वो कीड़ा होता है, जिस कीड़े ने जो है इस व्यक्ति को कहीं पर भी कोई फैसला लेने पर जो है हेल्प नहीं किया है। यानी कि बहुत ही बीमारी से ग्रस्त ये व्यक्ति है जो हर वल हर पल हर वक्त जो है डरता रहता है और कोई भी जो है एक्शन या कोई भी फैसला लेने से पहले ये व्यक्ति जो है बहुत सारी चीज़ों के बारे में सोचता है कि आ, मेरा ये फ़ैसला लेना मेरे लिए सही होगा या नहीं, उस इंसान के लिए सही होगा नहीं, मेरे घर वालों के लिए सही होगा या नहीं, मेरे कैरियर के लिए सही होगा या नहीं। तो झटपट फैसला लेने वाला बंदा नहीं नज़र आता आपका ये पर्सन। बस डर से बीमार ये व्यक्ति नज़र आता है। और साथ में नंबर फाइव की जो एनर्जी आई है, आउटसाइडर का कार्ड आया है और ये एनर्जी हमें बता रही है, भली भांति बता रही है कि ये व्यक्ति तो नाराज़गी नहीं, नाराज़ नहीं है आपसे गाइज, ये व्यक्ति तो आने को जो है ये व्यक्ति तैयार है आपकी ज़िंदगी में खटखटाने, आपकी ज़िंदगी के दरवाजे को खटखटाने के लिए ये व्यक्ति तैयार है। ये व्यक्ति तो आपके ज़िंदगी में, आपके मन में आना चाहता है और इस व्यक्ति को ऐसा लग रहा है कि जो भी मेरा डर था उस डर के वजह से ही शायद हम दोनों के बीच में जो है रिश्ता ख़त्म हुआ है। मुझे इस डर से निकलना चाहिए, मुझे एक रास्ता चुनना चाहिए, मुझे उस रास्ते पर चलकर उस इंसान की ज़िंदगी में वापस जाना चाहिए, क्योंकि मैं उस इंसान की ज़िंदगी में जब तक नहीं जाऊंगा तब तक शायद मेरी ज़िंदगी की जो ख्वाहिशें हैं, जो सपने हैं, जो इच्छाएं हैं वो पूरी नहीं हो पाएंगी। तो ये व्यक्ति नाराज़ बिल्कुल भी नज़र नहीं आता है, बल्कि ये तो ये व्यक्ति आपके साथ इंटीग्रेट होना चाहता है। यिंग यंग यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक में नंबर 14 की एनर्जी रूल कर रही है, जो साफ साफ हमें कह रही है कि <clears throat> ईश्वर ने इस व्यक्ति को जितना आपसे अलग करवाया है या जितना आपसे दूर करवाया है, उतना ही ये व्यक्ति आपके साथ होने वाला है, उतना ही ये व्यक्ति आपके करीब आने वाला है, उतना ही ये व्यक्ति आपको समझने वाला है। क्योंकि ये इंटीग्रेशन का अर्थ ही यही होता है कि जो दो लोग एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, जो दो लोग एक दूसरे के बीच में बहुत प्रॉब्लम्स देखते हैं, जिन दो लोगों को ऐसा लगता है कि हम दोनों का जो है कोई भविष्य नहीं है, हम दोनों का कुछ भी तो एक जैसा नहीं है, हम दोनों का लाइफस्टाइल जो है डिफरेंट है, हम दोनों की सोच डिफरेंट है, हम दोनों का परिवार डिफरेंट है, हम दोनों जहाँ पर पले बड़े हैं वो समाज, वो सोसाइटी डिफरेंट है। तो जो जब दो लोगों को ऐसा महसूस होता है कि हम दोनों का कभी भी एक होना संभव नहीं है, ऐसे ही लोगों को जो है ईश्वर फिर एक करती है। क्योंकि आप जानते हो ना कि always negative positive attracts each other, हमेशा जो है नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है, पॉजिटिव नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है, इन दोनों का काम ही यही है। तो आप दोनों के बीच में भले ही बहुत सारी नेगेटिविटी है, आप दोनों भले ही एक दूसरे के जैसे नहीं हो, फिर भी ईश्वर कह रहे हैं कि तुम दोनों ही तो हो जो एक दूसरे की कमियों को पूरा करोगे, उसकी कमी तुम पूरा करोगे, तुम्हारी कमियां वो पूरा करेगा, है ना। तो इस तरीके से जो है दो बेमेल लोगों को मिलाने का जो जिम्मा है यूनिवर्स ने लिया है, और डेफिनेटली इंटीग्रेशन यानी कि फिर से एक हो जाना। तो ये डेथ क्या लेकर आ रहा है आप दोनों के बीच में? डेथ लेकर आ रहा है आपके, सबसे पहले तो आपके पर्सन के मन के इस डर को हटा रहा है जो अभी भी दिखता है। दूसरा यहाँ पर आपके ज़िंदगी तक जो है इस व्यक्ति को लेकर आएंगे यूनिवर्स। और तीसरा होगा ये कि आप भी जो है इस व्यक्ति के लिए ये दरवाज़ा खोलोगे, और लास्ट में जो है फाइनल अंजाम ये होगा कि आप दोनों का जो है एक दूसरे को एक्सेप्ट करना, एक दूसरे की ज़िंदगी में फिर से शामिल हो जाना, यही है ईश्वर का वो प्लानिंग जिसकी वजह से इस डेथ ने अंजाम लिया है, रिबर्थ का होना यहाँ पर तय है। तो चलिए, ये तो रहा यूनिवर्स की तरफ से निकला हुआ संदेश आपके लिए। बहुत अच्छा, बहुत ही खूबसूरत मैसेज आया है आपके लिए यूनिवर्स की तरफ से। चलिए अब tarot से हम देखते हैं रीडिंग में क्या निकल कर आता है।
Four of water, four of cups की एनर्जी आई है। बिलीव एंड सक्सीड, ये आपके लिए जो है एक मैसेज आया है। Seven of water, temptation, number fifteen की एनर्जी, टेम्पटेशन का कार्ड आया है। Six of fire, <clears throat> six of wands की एनर्जी आई है। ट्रैवलिंग, शिफ्टिंग दिखाता है ये। टेन ऑफ वाटर, वाह, बहुत ही बेहतरीन। दो सवाल है आज हमारे बीच में कि क्या आपके पर्सन आपसे नाराज़ है, और दूसरा था कि इनकी नाराज़गी कब तक ख़त्म होगी। उसका, उस सवाल का जवाब मैं आपको दूसरे डेक से निकाल कर लास्ट में दूंगी। पहले उनकी नाराज़गी है या नहीं और वो कैसा महसूस कर रहे हैं इसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। उसके बाद ही जो है दूसरे डेक का हम इस्तेमाल करेंगे। तो गाइस, पाइल नंबर वन, यहाँ पर जो साइन और एलिमेंट निकल कर आए हैं उसमें सबसे ज़्यादा आज वाटर साइन की एनर्जी है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। उसके बाद यहाँ पर फायर साइन है, लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। इतने ही जो है साइन और एलिमेंट निकल कर आए हैं। आपके लिए गाइडेंस भी यहाँ पर निकल कर आया है बिलीव एंड सक्सीड का। तो क्या ये व्यक्ति आपसे नाराज़ है और कब तक इसकी नाराज़गी दूर होगी? तो इन कार्ड्स को अगर हम हम देखें तो टेम्पटेशन का ये कार्ड बहुत सारी चीज़ों को बयां करता है। ये व्यक्ति तो कहीं ना कहीं उतावला नजर आता है, ये व्यक्ति तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रलोभन में नजर आता है। इस व्यक्ति की ऐसी इच्छाएं हैं, ऐसी ख्वाहिशें हैं जो ये व्यक्ति किसी भी कीमत पर हासिल करना चाहता है। आपको लेकर अगर हम देखें तो इनके अंदर जज्बा और जुनून बहुत ज़्यादा नजर आता है। This person is अंडर टेम्पटेशन बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कि एक ऐसा ख्वाहिश हो रहा है, एक ऐसा मन में प्रबल इच्छा हो रही है जिसे पाए बिना जो है राहत नहीं मिल रही, बेचैनी सी हो रही है। ये व्यक्ति आपको लेकर बहुत ज़्यादा टेम्पटेड है या टेम्पटेशन वाली एनर्जी में है कि इस व्यक्ति को जो है कैसे हासिल करना है, कैसे इसके प्यार को हासिल करना है, <coughs> कैसे जो है इस इंसान का खोया हुआ भरोसा जो है वापस पाना है। यानी कि ये व्यक्ति आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा फायर में है या बहुत ज़्यादा जुनून में नजर आता है। बाकी के कार्ड्स के बारे में बात करें तो फोर ऑफ वाटर का कार्ड आया है जो होता है फोर ऑफ कप्स की एनर्जी। फोर ऑफ कप्स की एनर्जी हमें बता रही है कि देखो ये व्यक्ति क्या अपनी ज़िंदगी में जो दिया गया है, जो पा रहा है, जो हासिल किया है, या ईश्वर इस व्यक्ति को जो दे रहे हैं, या लोग इस व्यक्ति के सामने जो लालच रख रहे हैं, क्या उन सारी चीज़ों से ये व्यक्ति खुश है? अगर ये व्यक्ति खुश होता तो टेम्पटेशन की एनर्जी जो आपके लिए निकल कर आई है वो यहाँ पर होती नहीं। फोर ऑफ वाटर हमेशा जो है इस इंसान के किसी और चीज़ को पाने की इच्छाओं को दिखाता है, किसी और चीज़ को हासिल करने की इच्छाओं को दिखाता है। ये व्यक्ति जो है ज़रा सा भी अपने <clears throat> पास हुए हर चीज़ से, रिसोर्सेज से ये व्यक्ति बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं है। ये हमेशा किसी और में इंटरेस्ट ढूंढने की एनर्जी होती है, किसी और में जो है अपने डिज़ायर्स को देखने की उम्मीदें होती है, इच्छाएं होती है। तो कहीं ना कहीं अगर आपके पर्सन को हम देखें तो वो अपनी ज़िंदगी से जो है अब बिल्कुल नाखुश सा नज़र आता है। वो अपनी ज़िंदगी में हो रही चीज़ों से नाखुश नज़र आता है। जो इनको इनको पास इनके पास ऑलरेडी ईश्वर ने दे दिया है उन चीज़ों को ये व्यक्ति ठोकर मार रहा है, ऐसा नज़र आता है। यानी कि इनका उम्मीद, इनकी एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई है और किसी और चीज़ को पाने का जो है जुनून और जज्बा और यहाँ पर जो है प्रलोभन जो नजर आता है, लालच नजर आता है इस व्यक्ति की एनर्जी में, वो क्या है? वो है आपके पास आना। क्योंकि यहाँ पर सिक्स ऑफ फायर आया है और सिक्स ऑफ फायर का मतलब हमेशा या तो ट्रैवलिंग होता है या फिर जो है इनके अंदर <clears throat> जो भी चीज़ें अभी है वो शिफ्ट हो रही है, बदल रही है, चेंजेस हो रहे हैं। ये व्यक्ति जो है अब निकल रहा है, ये व्यक्ति जहाँ जहाँ पर अपने अपना आशियाना बनाकर बैठा है, ये व्यक्ति जो कर रहा है उन सारी चीज़ों से ऊब चुका है, तंग आ चुका है। ये व्यक्ति अब जो है अपना माइंड, अपना डायरेक्शन, अपने अपने पैरों के कदम, हर चीज़ जो है ये व्यक्ति शिफ्ट करता हुआ नजर आया है। इस व्यक्ति को टेम्पटेशन किस चीज़ को लेकर है? इस व्यक्ति को टेम्पटेशन है आपको लेकर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आ गया है टेन ऑफ वाटर का कार्ड, टेन ऑफ कप्स का कार्ड, जो ये बताता है कि इस व्यक्ति की जानते हो इंटरेस्ट किस चीज में है, किस चीज को लेकर ये व्यक्ति ज्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस कर रहा है, वो है टेन ऑफ कप्स। यानी कि आपके पास जो थोड़ी देर पहले कार्ड्स आए थे, आउटसाइडर का कार्ड आया था, तो टेम्पटेशन किस चीज को लेकर है? आपको हासिल करना, आपकी जिंदगी में दाखिल होना, आपके जीवन में क्या चल रहा है उसकी जो है ये व्यक्ति केयर कर रहा है, आपको जो है टेन ऑफ कप्स देना है और आपसे टेन ऑफ कप्स पाना है, यानी कि आपके साथ रिलेशनशिप को मजबूत बनाना है, आपके भरोसे को मजबूत बनाना है, आपकी ज़िंदगी में कोई और दाखिल ना हो जाए, आपके साथ आ, किसी और का जीवन, आपका आपके साथ किसी और का जीवन ना व्यतीत होने लगे, आपका आप जो इस व्यक्ति से प्यार करते हो वो प्यार जो है आप किसी और को ना दे दो। इन सारी चीज़ों को लेकर इस व्यक्ति के मन के अंदर बहुत सारा लालच मुझे नजर आता है, टेम्पटेशन नजर आता है, डिजायर नजर आता है, जिसे ये व्यक्ति बहुत जल्दी पूरा करना चाह रहा है। यहाँ पर आया है सेवन ऑफ वाटर का कार्ड, जो ये बता रहा है कि डेफिनेटली कंफ्यूजन वाला रास्ता है। ये व्यक्ति ना हमेशा शुरुआत से जब मैंने रीडिंग की है तब भी मैंने देखा कि इस व्यक्ति को सिजोफ्रेनिया है, ये रोग है, ये बीमारी है, जिस बीमारी से ये व्यक्ति कभी आज़ाद हो ही नहीं पाया। हर वक्त जो है डरना इस व्यक्ति का एक फितरत सा बन गया है। इस व्यक्ति को कठिनाई बहुत होती है डिसीजन मेकिंग में, झटपट या जल्दबाजी में डिसीजन मेकिंग नहीं करता है ये व्यक्ति, इसकी ये प्रॉब्लम है। तो वहीं पर सेवन ऑफ वाटर भी वही बता रहा है जो फोर ऑफ वाटर बता रहा है कि ऐसा नहीं है ना कि इनको इन्होंने आपके साथ रिश्ता तोड़ दिया इसका मतलब यूनिवर्स ने इसके लिए सारे के सारे दरवाजे बंद कर दिए, ऐसा नहीं है। इसके सामने और भी दरवाजे खोले गए हैं, इसके सामने और भी ऑफर्स दिए गए हैं, इनके सामने और भी बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज है जिसे ये व्यक्ति जो है अपने पास तो रख रहा है, पर उनमें से जो है सिलेक्शन करने की प्रॉब्लम फिर से यहाँ पर खड़ी हो गई है। सेवन ऑफ वाटर को देखकर इतना तो मैं आपको बिल्कुल धड़ल्ले के साथ कह दूं कि किसी समय पर या किसी जमाने में ना इस व्यक्ति ने आपको भी यही यही जो है सेवन ऑफ कप्स का स्वाद चखाया होगा। कहने का मतलब इस व्यक्ति ने भी आपको ऑप्शन की तरह देखा, इस व्यक्ति ने भी आपको सामान की तरह देखा, ऐसा निर्जीव जिसे कहते हैं ना कि एक एक इंसान से ये व्यक्ति रिश्ता बना रहा है, एक इंसान को ये डील कर रहा है, एक इंसान के साथ रिलेशनशिप में जा रहा है, पर उसकी तुलना जो है ये वस्तु के साथ कर रहा है कि मैं पहले अपने जो है अपने पूरे के पूरे काम को निपटा लूँ, मैं पहले अच्छे ऑफर्स ऑफर्स को देख लूँ, क्या कहीं से अच्छा प्रपोजल आ रहा है, या मेरे पर्सन से ज़्यादा कोई और खूबसूरत है, या मेरे पर्सन से ज़्यादा कोई और धनवान है, या मेरे पर्सन से ज़्यादा मुझे मुझे क्या पता कोई और प्यार दे सकता है, क्या पता मेरी खुशियाँ किसी और के साथ है। तो इन सारे चीज़ों में ना मैं देख रही हूँ कि आपकी जो कीमत है वो एक एक ठुकराए गए या पैरों से जो है मारा गया एक पत्थर से ज़्यादा आपकी कोई जो है यहाँ पर मुझे हैसियत इनकी नज़र में नहीं दिखती है। अगर पहले की बात मैं करूँ, रिलेशनशिप की बात मैं यहाँ पर आपसे करूँ, तो जो इंसान इनके लिए कभी वो जगह पा ही नहीं सका है ना, जिस इंसान को वो कदर ये व्यक्ति कर ही नहीं सका, आज मैं देखती हूँ कि इसी इंसान के सामने भरे हुए हैं, है ना। ईश्वर ने भी इनसे कह दिया है कि चलो प्यार से तुम्हारा पेट नहीं भरा, प्यार से तुम्हारा मन नहीं भरा, तो चलो तुम्हें कुछ और देते हैं, तुम्हारी जिंदगी में तुम्हारे सामने और कुछ ऑफर्स देते हैं, देखते हैं कि तुम कितना संतुष्ट हो पाते हो। तो वही बात यहाँ पर दिख रही है कि इस व्यक्ति को दे दिया गया है सेवन ऑफ कप्स यहाँ पर दे दिया गया है, फोर ऑफ वाटर से भी इनके पास ढेर सारे ऑप्शंस के के होने को दिखाता है। पर ये व्यक्ति अब क्या चाह रहा है? ये व्यक्ति चाह रहा है आपके साथ इस टेन ऑफ कप्स को पूरा करना, यानी कि अब इस व्यक्ति को उनकी जरूरत नहीं है, ये उन्हें ठुकराना चाह रहा है, है ना। कभी कभी कंफ्यूज हो जाता है, कभी कभी दिमाग जो है रॉन्ग डिसीजन लेने पर जो है इनको जो है मजबूर करता है, पर ये इसने अभी तक डिसीजन लिया नहीं है, समझ गए। इसका डिसीजन पेंडिंग जहां पर नजर आता है वहीं पर टेम्पटेशन हो रहा है आपको पाने का, टेम्पटेशन हो रहा है आपके साथ मैरिज करने का, टेम्पटेशन हो रहा है आपको टेन ऑफ कप्स देने का और आपका सारा का सारा प्यार निचोड़ लेने का टेम्पटेशन इसको हो रहा है, प्रलोभन हो रहा है, लालच आ रहा है कि कैसे करके जो है अब आपको जो है हासिल कर सके, समझ गए। तो इस व्यक्ति का जैसे आपकी जिंदगी से जाना हुआ था, सिक्स ऑफ फायर का कार्ड यही बता रहा है कि ये व्यक्ति निकल गया, ये व्यक्ति चला गया, ये व्यक्ति ओझल हो गया आपकी आंखों से। और सिक्स ऑफ फायर के इस कार्ड में हमेशा आपको दिखेगा कि एक इंसान है जो घर गृहस्थी के साथ शिफ्ट हो रहा है। हो सकता है कि इस व्यक्ति ने अपना जो है काम का काम धंधा जो है वो आपसे बहुत दूर करना स्टार्ट कर दिया, आपसे दूरी बनाता चला गया, फैमिली के साथ कहीं और जाकर सेटल हो गया, ये खुद जहां पर काम करता था उस वर्क प्लेस को छोड़कर ये कहीं और चला गया, यानी कि आपकी नजरों से ऐसे ओझल हो गया जैसे कि आप इनका जो है इंतजार करते रह गए किनारे पर बैठकर और ये व्यक्ति कभी लौट कर आया नहीं। पर लौट कर अब ये व्यक्ति आ रहा है क्योंकि ये जिन जिम्मेवारियों के साथ या ये जिन ऑप्शंस के साथ पहले निकला था आपकी जिंदगी से, अब उन्हें जो है वो उसी किनारे पर छोड़कर आपकी तरफ वापस लौटने की जो है एनर्जी होती है, सिक्स ऑफ फायर शिफ्टिंग होती है। तो अगर ये बहुत आपसे दूर रह रहा है, है ना, सिक्स ऑफ फायर का मतलब दूर दराज के देश में रह सकता है, दूर दराज की सिटी में रह सकता है, शहर को छोड़कर गांव में चला गया है, है ना, कोई जॉब छोड़कर कहीं और जाकर चला गया है। तो जो भी इस व्यक्ति ने शिफ्ट किया था वो वापस इसे घुमाकर जो है आपकी तरफ जो है लेकर आ रही है। और इस तरफ जो ये व्यक्ति आ रहा है अब अकेला आ रहा है, यानी कि किसी बोझ के साथ या किसी किसी को लेकर या किसी प्रॉब्लम को लेकर नहीं आ रहा। प्रॉब्लम्स तो है, डेफिनेटली है, सिक्स ऑफ फायर के साथ हमेशा प्रॉब्लम भी होती है, पर प्रॉब्लम को सॉल्व करके ही जो है ये व्यक्ति आपकी तरफ मुड़ता हुआ नजर आया है। तो दिस पर्सन इज डेफिनेटली जो जो डिस्टेंस है आप दोनों के बीच की जो दूरी है उस दूरी को कवर अप करने वाली एनर्जी होती है सिक्स ऑफ फायर, यानी कि coming back to the pavilion, कहते हैं ना कि पेविलियन पर वापस लौट आना। तो ये व्यक्ति जो है वही कम बैक आपकी जिंदगी में कर रहा है। हालांकि इनके पास ऑप्शंस है, हालांकि इनके पास ऑप्शंस होते हुए भी ये व्यक्ति खुश नहीं है। क्यों खुश नहीं है? क्योंकि इस व्यक्ति को किसी और की चाहत है, किसी और चीज को पाने का जो है ये व्यक्ति मन बना रहा है, जो इस व्यक्ति को बहुत ही ज्यादा हाई हाई पर लेकर जा रही है। कहते हैं ना कि कोई व्यक्ति है किसी को किसी चीज को पाने के लिए बहुत हाई जो है वाइब्स में चला गया है, तो इसका भी वो टेम्पटेशन बहुत हाई लेवल का दिखता है कि कैसे भी करके आपके साथ ये टेन ऑफ कप्स बना सके, आपको दे सके, आपसे ले सके। क्यों? क्योंकि इनका कहीं और जो है अब इंटरेस्ट खत्म हो चुका है कह लीजिए, या फिर इनका जो है अब इंटरेस्ट किसी और में नहीं बन पा रहा है कह लीजिए, स्वार्थ कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए।
बिलीव एंड सक्सीड का कार्ड नंबर सिक्स की एनर्जी आपके लिए निकल कर आई है और ये आप आपके लिए आया है जो ये कहता है, देखो सिक्स ऑफ फायर है, यानी कि इनका <clears throat> आपके जीवन में लौटना यहाँ पर दिख चुका है और आपको लगता है कि इस सिक्स ऑफ कप्स पर आपका भरोसा है तभी जो है ये रिलेशनशिप सक्सेसफुल होगी। तो आपको जो है भरोसा करना है कि ये व्यक्ति वापस आ रहा है, ये व्यक्ति आपके लिए बहुत ज़्यादा आपको पाने के लिए बहुत ज़्यादा उतावला है या उत्सुक हो रहा है। आ, क्यों हो रहा है आपको मैं बता चुकी हूँ, क्योंकि पहले इस व्यक्ति ने आपको जो है बिल्कुल वैल्यू नहीं दी और आपको जब गंवाया तो आपकी वैल्यू या आपकी चाहत हो रही है इस व्यक्ति को, तो थोड़ा सा सेल्फ सेंटर्ड ही कहते हैं ऐसे इंसान को जो खुद का स्वार्थ पूरे हो जाने पर you know वापस आने की कोशिश करता है। इसीलिए आपको भरोसा होना चाहिए। अगर आपका भरोसा इस व्यक्ति पर है तो डेफिनेटली इस व्यक्ति के साथ आपका सक्सेसफुल एक रिलेशनशिप आगे बढ़ेगा। अगर आप ही भरोसा नहीं कर पा रहे हो तो शायद ये व्यक्ति जहां जिस रास्ते से लौट रहा है, यूनिवर्स इसे लौटा रही है, शायद हो सकता है कि वो वहीं से जो है यू टर्न लेकर फिर से अपनी उसी दुनिया में चला जाए। इसीलिए आपका भरोसा ही ईश्वर जो है देखना चाहते हैं कि तुम कितना भरोसा करते हो इस व्यक्ति पर, है ना। अब यहाँ पर इस व्यक्ति ने एक बुरी चीज ये की है, ये सेवन ऑफ कप्स का कार्ड यही बताता है ना कि इंसान को कभी भी एक ठुकराया गया पत्थर भी ना कभी-कभी घर बनने के काम लगता है। एक ठुकराया गया पत्थर भी कभी-कभी जो है बहुत हेल्प करता है, है ना। पर यहाँ पर तो एक इंसान की ज़िंदगी की बात चल रही थी जहाँ पर इस व्यक्ति ने पत्थर की भी औकात शायद आपकी नहीं समझी, पत्थर से भी ज़्यादा बुरा सलूक आपके साथ किया और जो है बहुत कुछ पाने के लालच में या बहुत अच्छे ऑफर्स के लालच में ये व्यक्ति जो है आपको इतना मतलब इतना बुरी तरीके से छोड़कर गया है। सिक्स ऑफ फायर दिख रहा है, है ना। तो अब आपको चूज करना है या आपको सेलेक्ट करना है कि करना क्या है। हालांकि नाराज़गी इसको आपसे बिल्कुल भी नहीं है। सवाल यही था कि क्या ये व्यक्ति आपसे नाराज़ है? नहीं, नाराज़ नहीं है, बल्कि ये तो जो चीज़ें इनको मिल रही है ना, जो चीज़ें इनको ऑफर में दी गई है ईश्वर के द्वारा, इनके भाग्य के द्वारा, है ना, उनसे जो है ये व्यक्ति नाराज़ हो रहा है, उनसे ये व्यक्ति खुश नहीं है, संतुष्ट नहीं हो पा रहा है। तो दूसरा मैंने सवाल किया था कि इस व्यक्ति की नाराज़गी कब ख़त्म होगी। हालांकि नाराज़गी तो दिखी नहीं है, फिर भी देखते हैं क्या निकल कर आता है इस डेक से। टेन ऑफ सोर्ड्स, तो यहाँ पर देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है जो ये बता रहा है कि अगर नाराज़गी है, पछतावा है, दर्द है तो वो आप अपने आप को लेकर ही है, यहाँ पर आपको लेकर बिल्कुल भी नहीं है। आ, ये ये टेन ऑफ सोर्ड्स क्या बताता है कि आ, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसा बोओगे वैसा पाओगे, है ना। करेला अगर आपने लगा दिया गार्डन में तो उस फिर ये उम्मीद मत करो कि आपको वहाँ से मीठे मीठे फल मिलेंगे या आपको जो है आप या अमरूद या मेवे का स्वाद चखने को मिलेगा, बिल्कुल नहीं। तो टेन ऑफ सोर्ड्स दिखता है कि इस इंसान की सारी की सारी जो अकड़ है, इस इंसान का सारा का सारा जो धोखा है, कहीं ना कहीं जो है इन पर ही उलटवार कर चुका है। और ये व्यक्ति यही समझ रहा है कि कैसे मैंने जो है टेन ऑफ सोर्ड्स यानी कि दस का धोखा अपने पर्सन को दिया और उसने मुझसे हमेशा जो है दस का प्यार यानी कि टेन ऑफ कप्स का प्यार उसने मुझे दिया है, मुझे मिला है उससे, और मैंने जो भी किया है ये जो है ना ईश्वर की नज़रों में सही है, ना जो है इंसानियत की नज़रों में सही है। मैं बिखर गया हूँ, मैं टूट गया हूँ। तो जो भी पछतावा है ये इनका खुद का ही किया धरा है, इसमें आपका लेना देना तो बहुत है। हालांकि ये जो धोखा है इसने आपको दिया है जिसका फल इसको मिल रहा है। तो टूटा अपने आप को, बिखरा अपने आप को, डेड एनर्जी, डेड कहते हैं ना कि जो इंसान जिसमें जो है कुछ भी नहीं बचा, सब कुछ खाक हो चुका है, राख हो चुका है, सब कुछ खत्म हो चुका है, ऐसा ये व्यक्ति अपने आप को महसूस करता है। हालांकि ईश्वर ने इनको सब कुछ दे रखा है, सब कुछ, मतलब कमी नहीं है इनकी ज़िंदगी में। और यही तो होता है ना ईश्वर का कर्मा कि सबसे इंसान को खुशियाँ कब मिलती है, जब उसका मन संतुष्ट होता है, जब उसके जीवन में जो है खुशियाँ होती है, जब उसके चेहरे पर स्माइल होता है, है ना। पर सब कुछ पाकर भी अगर कोई इंसान अपने आप को मरातुल्य महसूस करता है तो आप समझ लो कि उसकी ज़िंदगी में उसने कमा भी लिया, हासिल कर भी लिया, तो आखिर क्या, किस काम का वो, है ना। वही ऐसा ही आपके पर्सन के अंदर नजर आता है कि सब कुछ दे दिया ईश्वर ने, पर फिर भी मैं खुश नहीं हो पा रहा हूँ। और यही चीज़ें इस व्यक्ति को खाए जा रही है, इस व्यक्ति को तबाह कर रही है कि क्यों मैंने जो है एंडिंग कर दी। देखो नाइन के बाद, <laughs> सॉरी टेन के बाद यहाँ पर नाइन ऑफ सोर्ड्स का एनर्जी आया है। एयर साइन भी आपके लिए जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि भी निकल कर आया है। तो ये कार्ड यही बता रहा है कि डेफिनेटली बहुत गहरा है, जो भी मतलब रहम नहीं पा रहा ईश्वर से, रहम की उम्मीदें भले ही इस व्यक्ति ने की होगी ईश्वर से, पर रहम नहीं मिल पा रहा, दर्द से मुक्ति नहीं मिल पा रही, अपना पाप जो इसका था वो पाप जो है अब बिल्कुल ऐसे सर पर चढ़कर बैठा हुआ है जिससे जो है उतार ये व्यक्ति नहीं पा रहा। चाहे गंगा नहाने चला जाए, चाहे आपके पैरों पर आकर गिरकर माफ़ी मांग ले, इस व्यक्ति को ऐसा लगता है कि जैसे कि बहुत एक इंसान का दिल तोड़कर उसे एक पत्थर की जगह पर सोचकर उसको ऑप्शन की तरह ट्रीट करके जो मुझसे अपराध हुआ है शायद उसे बदलना तो शायद अब ईश्वर के बस की बात भी नहीं है। तो इस तरीके से ये व्यक्ति घोर अंधकार में है, घोर डर में है, खुद को माफ़ नहीं कर पा रहा, खुद को सज़ा दे रहा है, बदलना चाहता है, चीज़ों को भी जो है ठीक करना चाहता है पर नहीं कर पा रहा। इस व्यक्ति को जो है बहुत बुरी तरीके से रिग्रेट का सामना करना पड़ रहा है। तो नाराज़गी गाइस पाइल नंबर वन आपसे नहीं, नाराज़गी इस व्यक्ति की खुद की हरकतों से ही है, खुद के कर्मा से ही ये व्यक्ति नाराज़ हो रहा है। चैरिट का card bottom of the deck में दिखा है, जो यही बात बताता है, देर से आए दुरुस्त आए, आ, बहुत समय ले लिया, सब्र कर लिया, जो भी कर लिया, पर आना तो है इस व्यक्ति को आपके ही पास, क्योंकि इस व्यक्ति को कुछ अपने बुरे फैसले को बदलना है, इस व्यक्ति को अपने कुछ बुरे फैसले को चैलेंज करना है। एक तो खुद के अंदर डर है, वो दिखता है कि ये व्यक्ति ना प्रॉब्लम्स का सामना नहीं कर पाता। जब भी प्रॉब्लम्स होता है तो ये व्यक्ति दुम दबाकर भागने वाले लोगों में से है। सॉल्यूशन कर, सॉल्व करना, मिल बैठ कर जो है उसका उस पर एक नतीजा निकालना, आपके साथ जो है बैठ कर प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया जा सके, ऐसी बातें इस व्यक्ति को करनी चाहिए थी। पर तूफान में हमेशा भाग खड़ा होता है ये व्यक्ति, जो भी इसका फैसला होता है वो छोड़कर भागता है, एक क्लियर कट डिसीजन देकर ये व्यक्ति नहीं जाता है। तो वही फैसला चैरिट का एक्शन आपको बॉटम में दिखा है, तो ये चैरिट का एक्शन भी डेफिनेटली आपके ये पर्सन लेंगे। चलिए देखते हैं एक गाइडेंस आपके लिए और डिटैच। तो आपके लिए नंबर 11 की, एंजल नंबर 11 की जो एनर्जी आई है डिटैचमेंट को बताती है। आपको थोड़ा सा इनसे, इस व्यक्ति से आपकी भावनाएं जुड़ी हुई है, आपका प्यार जुड़ा हुआ है, आपका रिश्ता जुड़ा हुआ है, जिसे जो है आप अपने आप से कनेक्ट कनेक्टेड हो आप इस व्यक्ति के साथ ना हर मायने में, है ना, चाहे वो दिमाग से हो, चाहे दिल से हो, चाहे शरीर से हो, भावनाओं से हो, सोच से हो, तो डिटैच होना है, थोड़ा सा खुद को अलग रखने की ज़रूरत है। और एंजल का कार्ड यहाँ पर इसलिए आया है कि जब आप अटैच हो, अटैचमेंट से डिटैच होते हो तभी जाकर चीज़ें आपके साथ अटैच हो, होती है। ये एक यूनिवर्स का रूल है, यूनिवर्स का कानून है, एंजल का ये एक कानून होता है कि किसी भी चीज़ को अगर पाना है तो पहले उससे दूरी बना लो, दूरी बनाना सीखो, और जिस दिन आपने दूरी बना ली तो फिर वो चीज़ें, जैसे कि यहाँ पर हो रहा है आपके पर्सन की तरफ सेवन ऑफ कप्स और फोर ऑफ कप्स ना, उसके उसको दिया गया है, बहुत सारी चीज़ें इसको यूनिवर्स के सामने पटक रही है कि चुन लो भाई, तुम्हें तुम्हें क्या चुनना है चुन लो, देखो तुम्हारे हिसाब से तुम्हारे मन मुताबिक हमने तुम्हारे सामने सब कुछ रख दिया है, अब ढूंढ लो अपनी सुकून। जिस चीज़ को तुमने जो है कभी भी जो है वैल्यू नहीं दिया है ना, आज तुम्हें उसी चीज़ की सख्त ज़रूरत हो रही है, टेम्पटेड हो तुम, पर तुम्हें वो नहीं दिया जाएगा। जब तक तुम प्रायश्चित नहीं कर लेते तुम्हें वो मिलेगा नहीं, क्योंकि जब था तब तुमने उसकी कभी भी हौसला अफजाई नहीं की, तभी तब तुम तुमने उसके प्यार को कभी पहचाना नहीं, तो इसीलिए जो है अब तुम भुगतो, है ना, उन चीज़ों में अपनी खुशियाँ ढूंढो जो तुम्हें दी गई है, पर ये व्यक्ति वो खुशियाँ पा नहीं सकता। तो इसीलिए जो है गाइस, जब आप किसी से दूर भागते हो ना, वो चीज़ आपके करीब आने के लिए टेम्पटेड होती है।
है ना। आपका भी यहाँ पर यही चीज़ है कि आप पहले इस व्यक्ति से खुद को अलग करने की कोशिश करो, उसके बाद ही जो है ये व्यक्ति आज आपके लिए तड़प रहा है, कल ये व्यक्ति भाग कर आपकी तरफ आएगा। Purpose, purpose, you possess the determination and dedication to consecutively to demonstrate love. तो यहाँ पर वो अवसर भी है, अवसर आने वाला है। आप अपने प्यार का प्रदर्शन, हालांकि प्यार को कभी कोई प्रदर्शन कर नहीं सकता, दिखा नहीं सकता। प्यार तो दिल से निकला हुआ एक फीलिंग होता है जिसे महसूस करना पड़ता है, पर कभी-कभी लोगों को ना प्यार दिखाना ही पड़ता है, प्यार समझाना ही पड़ता है, क्योंकि उनकी आंखों पर ना गंदगी होती है, उनकी आंखों में हवस होती है, उनकी आंखों में इंसान की ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं बल्कि खेल होता है। तो कभी-कभी ईश्वर ऐसा मौका देती है कि इंसान को आपका प्यार समझाने के लिए भी दिखाने की आवश्यकता होती है। तो शायद ईश्वर ने भी आपके लिए कुछ ऐसा ही प्लानिंग किया है। इस व्यक्ति को आपका प्यार तो दिख ही रहा है, दिख चुका भी है, अच्छे से दिख रहा है गाइज, बहुत घोर पछतावे में है ये व्यक्ति। तो आपकी ज़िंदगी में भी अपने प्यार को दिखाने का एक अवसर, प्रपोज करने का एक अवसर ईश्वर दे रहे हैं और उस अपॉर्चुनिटी को डेफिनेटली आपको ग्रैब करना है, आपको उसे लेना है। चलिए देखते हैं लॉर्ड कृष्णा की तरफ से आपके लिए क्या है। Respect, so respect for your teachers और हुएवर मेंटर्स यू. यहाँ पर आपको जो है रिस्पेक्ट देने के लिए कहा गया है, जो भी आपके आपको गाइडेंस देते हैं, जो भी आपको अच्छा सजेशंस देते हैं, जो भी आपकी मदद करते हैं, चाहे वो आपके अभिभावक हो, चाहे वो आपके गुरु हो, चाहे ईश्वर हो, है ना। आपको जो है सभी को रिस्पेक्ट की नज़र से देखनी है, रिस्पेक्ट देना है। रिस्पेक्ट मिले तो रिस्पेक्ट दो, ऐसा नहीं है गाइस। हम लोग कहते हैं ना कि गिव रिस्पेक्ट टेक रिस्पेक्ट। मैं थोड़ा सा डिफर करती हूँ इन चीज़ों से कि जब जब इज़्ज़त मिले तभी इज़्ज़त दो, ऐसा नहीं है। जो नहीं भी देते हैं ना उन्हें भी दे दो, क्या फ़र्क पड़ता है, वो खुश हो जाएंगे और यूनिवर्स आपके इस रिस्पेक्ट को देखकर यूनिवर्स खुश हो जाएगी, उनका आशीर्वाद आप पर होगा, है ना। तो जो भी आपकी सहायता कर रहे हैं या जो भी आपके बुरे दिनों में है या नहीं भी है, सभी को जो है एक आदर की भावना से आपको जो है हमेशा सम्मान करना चाहिए, आपको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। ये आपके लिए जो है एक छोटा सा गाइडेंस ईश्वर की तरफ से निकल कर आया है। एक मैसेज भी आपके पर्सन की तरफ से ले लूँ गाइस।
I do talk about you. तो ये वो, वो व्यक्ति है जो आपसे <laughs> नहीं टॉक कर रहा, आपसे नहीं बात कर रहा, पर दूसरों से तो बहुत बतिया रहा है, दूसरों से तो आपके बारे में बहुत चर्चा कर रहा है, आपकी जो है वाहवाही कर रहा है, या आपके बारे में बोल रहा है, या ब्रेकअप के बारे में बोल रहा है, या पछतावा हो रहा है इस बारे में बोल रहा है, वापस आना चाहता हूँ, वो दरवाज़ा नहीं खोल रही, या वो मुझे एक्सेप्ट नहीं करेगी इस बारे में वो बोल रहा है। तो ये व्यक्ति आपको अपने कन्वर्सेशन में शामिल कर रहा है, इसके जुबान पर आपका नाम हटता ही नहीं, ये व्यक्ति बोले जा रहा है आपके बारे में। सो, कोई तो है जिसके साथ ये व्यक्ति अपनी भावनाओं को शेयर कर रहा है, जो आपके साथ जुड़ा हुआ है। समझ गए? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आपके पर्सन बिल्कुल नाराज़ नहीं है, जितनी भी नाराज़गी है वो इनके इनकी खुद की ही वजह से है, इनके खुद के ही कर्मा की वजह से है और उसका फल इनको मिल भी रहा है। अभी तो ये व्यक्ति इतना ज़्यादा प्रेशर में है कि कैसे करके आपको हासिल कर ले, इसी टेम्पटेशन में इस व्यक्ति की एनर्जी नज़र आई है। और आपको थोड़ा सा भरोसा रखना है ईश्वर के ऊपर, तभी जाकर सफल आप हो पाओगे इस इंसान के साथ, वरना नहीं। ठीक है, तो इतना कहते हुए गाइस चलिए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, pile number two, welcome back. तो एन से लेकर जेड तक जिन्होंने भी चुना है, चलिए देखते हैं कि क्या किसी बात पर ये व्यक्ति आपसे रूठा है, आपसे नाराज़ है, या बेवजह ही रूठा है, कोई बात ही नहीं हुई, आपसे कोई गलती ही नहीं हुई, फिर भी ये व्यक्ति मुंह फुलाकर, डिस्टेंस बनाकर, दूर भागकर आपसे जो है आपसे जो है आपको तकलीफ दे रहा है, या आपसे बदला ले रहा है, या कुछ भी। तो नाराज़गी है या नहीं, अगर है तो किस बात पर है, कब तक इस व्यक्ति की नाराज़गी ख़त्म होगी, ये भी हम देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले यूनिवर्स की तरफ से ही स्टार्ट करते हैं रीडिंग। नंबर टू, पॉसिबिलिटीज, संभावना, होप, उम्मीद, अंडरस्टैंडिंग, एंड वी हैव सुधार वाली एनर्जी नंबर फिफ्टीन। तो नंबर दो और नंबर पंद्रह आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। साथ ही साथ पॉलिटिक्स का कार्ड आया है बॉटम ऑफ द डेक में, तो, <coughs> तो नंबर सेवन भी यहाँ पर आपके लिए बहुत ही खास हो सकता है। तो क्या है इन कार्ड्स का मतलब जो यूनिवर्स आपको बताना चाहती है इस व्यक्ति के बारे में या संबंध को लेकर। तो गाइस सबसे पहले जो रचा रचाया खेल है, नंबर सात का वार है, पॉलिटिक्स का कार्ड निकल कर आया है बॉटम ऑफ द डेक में।
और जब भी रीडिंग में ये कार्ड आता है, हाई प्रीस्टेस का कार्ड आता है, मेरा मन बहुत दुखी हो जाता है। मेरा मन ना रीडिंग करने का भी नहीं होता, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि कुछ लोगों की शातिर चालबाजी ने, कुछ लोगों के द्वारा फैलाए गए भ्रम ने, कुछ लोगों के जो है एक गलत नीयत की वजह से, गलत इंटेंशन की वजह से किसी का बना बनाया बहुत भरोसे वाला, अंडरस्टैंडिंग वाला रिश्ता टूट गया है, ऐसा दिखता है। यहाँ पर बॉटम में रूल कर रहा है ये कार्ड। तो ईश्वर आपको जानकारी देना चाहते हैं कि इस रिलेशनशिप में शायद तुम्हें नहीं मालूम कि कितनी साजिशें की गई हैं, शायद तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे जो व्यक्ति है, तुम्हारे जो पर्सन है, उसके साथ भी साजिश हुई है। तुम्हें तो दिखने में या तुम्हें तुम्हारी सोच में ये लगता है कि तुम्हारा पार्टनर तुमसे जो है साजिश करके गया है, तुम्हारे साथ गलत करके गया है, इस व्यक्ति का नियत में ही खोट था, ये व्यक्ति बुरा था, मेरे लायक नहीं था, ये व्यक्ति तो प्यार के लायक नहीं था, बल्कि इसे तो धोखेबाज की संज्ञा देनी चाहिए। तो हो सकता है कि ये जो पॉलिटिक्स हुई है, क्या पता ये आप दोनों के साथ हुई है, पर राजनीति तो हुई है गाइस। आप इसे एक्सेप्ट करते हो या नहीं करते हो, आपके और इस इस इंसान के प्यार की प्यार में जो है कहीं ना कहीं बहुत बड़ी साजिश हुई है, क्योंकि पॉलिटिक्स के साथ कंडीशनिंग का भी कार्ड आया है जो ये बताता है कि आपके पर्सन यहाँ पर है शेर के। आप इस पिक्चर को देखो ध्यान से और समझने की कोशिश करो कि मैं क्या बता रही हूँ। इस फोटो में आपको ढेर सारे भेड़ नजर आएंगे ना, एक एक ग्राउंड में बहुत सारे भेड़ है, सारे के सारे सफेद है। इनके बीच में आपका एक पर्सन यहाँ पर अकेला खड़ा है जो शेर की भेष में है। कहने का मतलब है कि इस व्यक्ति को इतना कमजोर बना दिया गया, इस व्यक्ति के साथ इतना खेल खेला गया कि ये व्यक्ति अपना अपने आप को भूल गया। ये किस घर से आता है, किस घराने से आता है, इस व्यक्ति की ताकत क्या है, मैं कौन हूँ, मैं क्या इन भेड़ों की तरह हूँ, क्या मुझे भी इनकी तरह घास फूस खाना है, क्या मैं इनकी जैसा ही सोचूं। तो इस व्यक्ति को बहुत ज़्यादा अपने खुद के अस्तित्व को ही भुलाने पर जो है लोगों ने मजबूर कर दिया है। यानी कि साजिश सिर्फ आपके इनके साथ या आप दोनों के प्यार के साथ नहीं हुआ है, साजिश तो यहाँ पर खुद इस इंसान के साथ हो गई है। यानी कि लोगों ने मिलकर इस व्यक्ति को कभी शेर बनने ही नहीं दिया, इस लोगों को कभी, इन लोगों ने कभी आपके पर्सन को वो करने नहीं दिया जो इसके रगों में बहता है, यानी कि स्ट्रेंथ, लियो की एनर्जी। आप जानते हो ना कि शेर में कितना ताकत होता है, शेर कभी घास नहीं खाता और शेर कभी भेड़ों के बीच में नहीं रहता। यहाँ पर तो देखो कि आपका जो ये शेर है वो भेड़ों से दोस्ती करके बैठा हुआ है। कहने का मतलब है इसे अपने ही रंग में रंग दिया गया है। इस व्यक्ति को कभी अपनी पहचान करवाने ही नहीं दी गई, इस व्यक्ति को कभी अपना फैसला लेने ही नहीं दिया गया, इस व्यक्ति को भी हमेशा इन लोगों ने अपने जैसा कमजोर ही सोचने पर मजबूर कर दिया है। यानी कि रिलेशनशिप जो भी हुई है वो साजिशों के तहत हुई है। आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा भ्रम जाल में फैलाया गया है, आपके पर्सन के दिमाग को बिल्कुल कचरा बनाकर इसे, इन्हें ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि शायद यही लोग जो है सच्चे हैं, शायद ये, शायद यही लोग इनका भलाई चाहते हैं, शायद यही लोग जो कह रहे हैं वो ठीक है, शायद मैंने जो किया है वो गलत किया है। तो इस तरीके की राजनीति आप दोनों के रिलेशनशिप में यहाँ पर हुई है, जहाँ पर जो है मार चोट आपके पर्सन को भी दिया गया है दूसरों के द्वारा। अब इस व्यक्ति के और आपके रिलेशनशिप के बारे में कुछ बात करते हैं जो यूनिवर्स कह रहे हैं रिलेशनशिप बहुत समझदारी वाला है, ये व्यक्ति बहुत समझदार है, पर किसी व्यक्ति को अगर आप बार-बार ना, आप बार-बार एक ही चीज़ को रिपीट करोगे ना कि ये काला है, काला है, काला है, तो वो भी अपना रंग बदलने लगता है। कहते हैं ना कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, तो आप समझ लो कि वही हालत या वही चीज़ यहाँ पर हुई है। हालांकि आपके पर्सन और आपके बीच में बहुत प्योर, बहुत ही, अ, मासूम सा रिलेशनशिप, जहाँ पर ये इस व्यक्ति ने कोशिश भी की होगी आपके हर दर्द से जुड़ने की, या आपने कोशिश की होगी इस व्यक्ति के हर जज्बात से जुड़ने की, इतना अंडरस्टैंडिंग, समझदारी वाला आप दोनों का रिलेशनशिप है, अभी भी है, समझ गए। पर यहाँ पर क्या हो गया, इसकी समझ पर ही ताला पड़ गया, इसकी अकल पर ताला, ताला लगा दिया गया, ताकि जो है ये व्यक्ति आपको ना समझ पाए और सिर्फ इन लोगों को ही समझ पाए। इस तरीके का जो है एक चक्रव्यूह यहाँ पर रचा गया है। अब नंबर दो की जो एनर्जी आई है, पॉसिबिलिटीज का कार्ड, ये क्या बताता है? आपको क्या लग रहा है कि ये लोग जो अभी यहाँ पर चाल पर चाल चल रहे हैं, है ना, ये लोग, अ, कामयाब हो जाएंगे? नेवर गाइज, नेवर, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। इसलिए क्योंकि ईश्वर जिस चीज पर उंगली रख देना वही चीज होनी है, ईश्वर जो कहेगा वही होना है। ये लोग कितने दिनों तक तमाशा करेंगे, ये लोग कब तक आपके पर्सन को अपने, अपनी जो है मुट्ठी में करने की कोशिश कर सकते हैं, या ये लोग कब तक अपनी साजिशें रचेंगे? नहीं रच पाएंगे, क्योंकि ईश्वर ने यहाँ पर कह दिया है कि इतना प्यारा, इतना मिलनसार जो आप दोनों का रिलेशनशिप है, जहाँ पर ये व्यक्ति आपको बहुत समझता है, है ना, अंडरस्टैंड करता है, है ना, ऐसे रिलेशनशिप को तो एक ना एक दिन उदय होना ही पड़ेगा, इस रिश्ते को आगे आना ही पड़ेगा। संभावना इस रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा है, तो आपको हिम्मत नहीं हारनी है। आपके पर्सन बस ये समझ लो ना कि ये इंसान कुछ समय के लिए खरबूजे को देखकर रंग बदल चुका है, रंग बदला है, पर ये है तो खरबूजा ही, है ना। खरबूजा दूसरों को देखकर अपने आप को अगर आम सोचने लगेगा, केला समझने लगेगा, तो क्या वो केला बन जाएगा? क्या वो आम बन जाएगा? वो रहेगा तो खरबूजा ही ना। इसीलिए ये रंग हट जाएगा, जो भी रंग इस पर रंगाया गया है, जो भी इसके दिमाग से जो भी खिलवाड़ हुई है, वो सारी चीज़ें हटेगी, क्योंकि इस रिलेशनशिप में अंडरस्टैंडिंग भी है, संभावना भी है। नंबर दो की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है, तो आपको इन सारी चीज़ों पर हौसला रखना है, भरोसा रखना है, समझ गए? तो चलिए अब देखते हैं <clears throat> कि tarot से अब क्या है आपके लिए और आपके पर्सन के लिए। क्या ये व्यक्ति आपसे नाराज है? अभी तो देखो नाराज, अ, है भी तो भी ये, अ, इनका, इनकी नाराजगी नहीं है, किसी और ने इसको बहुत उकसाया है।
ये कहा गया होगा कि आप इनके लिए सही नहीं हो, ये कहा गया होगा कि आप इस व्यक्ति को समझते नहीं हो, इनको ये कहा गया होगा कि आपने बहुत कुछ बुरा किया है इनके साथ। इस तरीके से जो है लोगों की बातें इस व्यक्ति ने सुनी है और अगर नाराज़ भी है तो उन चीज़ों से नाराज़ है जो आपने किया भी नहीं और दूसरों ने कह दिया कि आपने ऐसा इनके साथ किया है या आप इनके लायक नहीं हैं। इस तरीके की बातें यानी कि भ्रम फैलाया गया है आपको लेकर, ठीक है। क्लियर और हो जाएंगे हम यहाँ पर tarot से जब रीडिंग करेंगे। So we have the hermit. Wow, पहला ही कार्ड नंबर 9 आया है, हर्मिट की energy. Nine of fire, nine of wands, four of water, seven of fire, king of earth, <clears throat> moon, five of air, star. Wow, moon and star, ये हुई ना बात। मून को देखकर घबरा जाती हूँ, है ना। हर्मिट को देखकर ये लगता है कि इंतजार करे तो कब तक करे, और वहीं पर जब एक ही रीडिंग में दो सितारे हो तब जाकर दिल खुश हो जाता है कि चलो मून को टक्कर देने वाला कोई तो आया, एंजल आ गए हैं यहाँ पर, है ना। इसी वजह से थोड़ा सा डर रही थी, पर डर अब खत्म हो चुका है स्टार के इस विश फुलफिलमेंट वाले कार्ड को देखकर। तो साइन और एलिमेंट में आज क्या है? सबसे पहले पाइसेस की एनर्जी, एक्वेरियस की एनर्जी, यानी कि मून होता है पाइसेस, स्टार होता है एक्वेरियस और हर्मिट होता है वर्गो, यानी कि तीन बड़े, अ, साइन आपको यहाँ पर ऑलरेडी ईश्वर ने दिए हैं। इसके अलावा हमारे पास क्या है? फायर साइन है लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। Water sign Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। Air sign Gemini, Libra, Aquarius, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। साथ ही साथ अर्थ साइन भी आई है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या और मकर राशि। तो क्या ये व्यक्ति आपसे नाराज है और इनकी नाराजगी कब खत्म होगी इसका जवाब मैं आपको दूसरे डेक से दूंगी, ठीक है। पहले इनकी नाराजगी है या नहीं ये पता कर ले और उसके बाद इस डेक से हम देखेंगे कि कब तक नाराजगी खत्म होगी, अगर है तो ठीक है, नहीं भी है तो भी मैं यहाँ से दो कार्ड्स और क्लैरिटी के लिए आपके लिए चुनने वाली हूँ। तो रीडिंग को पूरा फुल देखिए। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि अभी आप और इनका जो रिलेशनशिप है, इस रिलेशनशिप में ऐसा लग रहा है सेवन ऑफ फायर यानी कि सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड आया है। और सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड क्या होता है, आ, तुम पीछे आ, आते रहो, तुम भागते रहो मेरे पीछे और मैं जो है और पीछे भागता चला जाऊंगा, यानी कि तुम्हारी नजरों के सामने नहीं आना मुझे, तुमसे दूर रहना है मुझे, तुम्हें रोकना है मुझे, ताकि तुम भी जो है मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाजी ना कर सको, तुम भी मेरी ज़िंदगी में झांक ना सको, तुम ये देख ना सको कि मेरी हालत या मेरी परिस्थिति कैसी चल रही है। तो ये व्यक्ति आपको रेस्ट्रिक्ट कर रहा है, ये व्यक्ति आपको रोक रहा है इनके करीब आने से। साफ साफ कहने का मतलब है रुकावटें हैं, ब्लॉकेजेस है, ब्लॉक मारा नहीं मारा, कॉल किया नहीं किया आपने, मतलब आप जो भी इनके तरफ एक्शन कर रहे हो ना, कॉल करने का, मैसेज करने का या फिर कुछ भी करने का, ये व्यक्ति उनसे जो है अपने आप को छुटा रहा है, ये व्यक्ति भाग रहा है आपसे। भागने वाली एनर्जी यहाँ पर सेवन ऑफ फायर से दिख रहा है, है ना, कि अब मुझे नहीं तुम्हारे सामने आना, अब मुझे तुम्हारे सामने आकर कुछ नहीं बताना, मुझे कुछ नहीं बोलना, मैं तो कोशिश करूंगा कि तुम, तुम्हारी नजरें मेरे लाइफ पर पड़े ही ना, मैं इस तरीके से जो है तुमसे दूर ही जो है रहना चाहता हूँ इस वक्त, ठीक है। ये पहला कार्ड यानी कि टोटली रोकने वाली एनर्जी, आपको रोक रहा है ये व्यक्ति, पहला कार्ड ये निकल कर आया है। अब बात करते हैं उस कार्ड के बारे में जो आया है नाइन ऑफ फायर। अब क्यों भाग रहा है? नाराज है इसलिए भाग रहा है, उदास है इसलिए भाग रहा है, या कुछ ऐसी गलती कर दी है इस व्यक्ति ने जिसकी वजह से ये व्यक्ति आपके तरफ जो है आने की हिम्मत नहीं कर पा रहा। तो यहाँ पर नाइन ऑफ फायर यानी कि नाइन ऑफ वैंड्स की एनर्जी बताती है मैं हारा हूं तुम्हारे सामने। जी हाँ, ये व्यक्ति आपके सामने खुद को हारा हुआ महसूस कर रहा है। आपके रिलेशनशिप में ये व्यक्ति हार जाने का गम मना रहा है। ये व्यक्ति आपके सामने इसलिए नहीं आ पा रहा क्योंकि ये व्यक्ति आपसे आकर क्या कहे कि तुम्हारा भरोसा मैंने तोड़ दिया है, तुम्हारे साथ का जो रिश्ता था वो मैंने ख़त्म कर दिया है, मैं तुम्हें खो चुका हूँ, मैंने दूसरों की बातें सुनकर, क्योंकि नाइन ऑफ फायर के हमेशा पीछे आप देखोगे बहुत सारे लोगों का जमावड़ा होता है, बहुत सारे लोग जो इन्हें रोक रहे होते हैं आपके सामने या आपके पास आने से रोक रहे होते कि हम तुम्हारे, हम, हम तुम्हें गार्ड कर रहे हैं, तुम निकल नहीं सकते। तो ये व्यक्ति आपसे इसीलिए भाग रहा है, एक तो इसे आपकी तरफ आने नहीं दिया जा रहा, दूसरा जो बात है वो ये है कि इस व्यक्ति की बदौलत ही आपका और इनका रिलेशनशिप आज जो है टूटा हुआ है। फेलियर की एनर्जी होती है गाइज, लूजर की एनर्जी होती है, एक ऐसा ऐसा एक ऐसा इंसान जो गया कुछ करने के लिए गया, खाली हाथ लौट आया, इसके पास जो है अब कुछ भी नहीं बचा। आपको खोकर ये व्यक्ति जो है खुद को घायल अवस्था में महसूस कर रहा है। तो भागने के पीछे की एनर्जी आपको समझ आ गई कि क्या है, बिकॉज ये व्यक्ति अभी चोट खाया हुआ है। ये व्यक्ति अभी जो है आपको गंवा कर जो है सरप्राइज, शॉक्ड, खुद शॉक्ड हुआ पड़ा है कि मुझसे ये क्या हो गया, मैंने ये क्या कर दिया, मैंने तो उसे गंवा दिया, मैंने तो उसे खो दिया, अब मैं क्या करूं, मुझे जाने का भी जो है रास्ता नहीं दिया जा रहा। मैं पीछे मुड़ कर देखता हूं तो मुझे मेरे इर्द गिर्द बहुत सारे सिपाही हैं, मुझे घेर लिया गया है, तो मैं कैसे निकलूं और कैसे जो है उस व्यक्ति को जाकर ये बताऊं कि मुझे अफसोस हो रहा है, तुम्हें खोने का दर्द, तुम्हें खोने का घाव मेरे मन के अंदर है। तो समझ गए। अब दूसरी जो है आपको एनर्जी मैं बता देती हूँ, वो है हर्मिट का कार्ड। तो हर्मिट के एनर्जी में जब कोई व्यक्ति होगा तो क्या आपको लगता है कि ये व्यक्ति आपसे नाराज होगा? कैसे होगा? ये व्यक्ति तो पछतावा पछतावे में जा रहा, जी रहा है, है ना। नाइन ऑफ फायर पछतावे की एनर्जी होती है, है ना। यहाँ पर जो है सेवन ऑफ फायर एक ऐसा पछतावा जिसकी वजह से आपके आपका दीदार करना या आपके सामने आ नहीं पाना, एक डर, एक खौफ, एक एक जो है खुद का खुद का मनोबल कम हो जाना, कॉन्फिडेंस लूज हो जाना, ये दिखाता है। तो ये जो दो एनर्जी आपको दिख रही है वो इसलिए हो रही है क्योंकि ये व्यक्ति हर्मिट में है। हर्मिट मतलब पहले पछतावा कर लो, जो जो किया है ना तुम उन सारी चीजों का रिग्रेट कर लो, सुधर जाओ, है ना। तुम खुद तो हारे हो, तुमने दूसरे को भी हराया है, तुमने दूसरों की सुनी है, कितना पछतावा करोगे और कितना जो है किसी पर जो है तुम अत्याचार करोगे। तो वही चीजें हर्मिट इस व्यक्ति को सुधारने का ठेका ले रही है, इस व्यक्ति को बदलने का ठेका ले रही है और इस व्यक्ति को ये बता रही है कि तुम भेड़ नहीं हो, तुम शेर हो, पर तुमने घास खाना शुरू कर दिया है भाई। तुम्हें मैंने शेर बनाकर भेजा था, पर तुम जो है दूसरों के रंग में खुद को तुमने जो है रंग दिया है और तुम जो है काले और सफ़ेद का जो है तुम फ़र्क तुम नहीं कर पाए, तुम उसे जो है डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाए, तुमने काले को भी गोरा समझ लिया, गोरे को तुमने हरा समझ लिया। तो इंसान हो तो इंसान को खुद की कैपेसिटी के अनुसार ही जो है चीज़ें करनी चाहिए, पर ये व्यक्ति बहुत दूसरों की सुनता है गाइज, और इसे जो है ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत थी। हर्मिट इस व्यक्ति के आइसोलेशन को दिखाता है, अकेलेपन को दिखाता है, अकेलेपन में हो रही सादगी को दिखाता है, सिंप्लिसिटी को दिखाता है, ईश्वर के पास जाकर अपने गुनाहों की, गलतियों की जो है क्षमा याचना करने को दिखाता है, खुद को पवित्र बनाने की कोशिश कर रहा है, खुद को सुधारने की कोशिश कर रहा है, यानी कि totally this person is under the protection of Lord. ईश्वर के प्रोटेक्शन में, भगवान के प्रोटेक्शन में, अल्लाह के प्रोटेक्शन में ये व्यक्ति जो है सुधर रहा है। साथ ही साथ लोगों को भी जो है ये व्यक्ति अब पहचान रहा है। तो ये दो चीजें आई है। साथ ही साथ आया है किंग ऑफ अर्थ। अब इस व्यक्ति की एनर्जी को अगर आप देखो तो टस से मस नहीं हो रहा, हिल नहीं रहा। अर्थ क्या होता है? धरती। धरती को कभी जो है भूकंप के अलावा कभी हिलते हुए देखा है आपने? नहीं, धरती कभी नहीं हिलती। तो ये व्यक्ति भी अगर आप, आप फैसले का इंतजार कर रहे हो, है ना, इस व्यक्ति के आवाज को सुनने का इंतजार कर रही हो, इस व्यक्ति के लौट के आने का इंतजार कर रही हो, तो कैसे आएगा? किंग ऑफ अर्थ का कार्ड आया है जो ये बताता है कि अभी तो फैसला मैं ले रहा हूँ, अभी तो मैं सुधर रहा हूँ, अभी तो मैं सोच रहा हूँ। मेरा अगर तुम्हें फैसला चाहिए तो तुम्हें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, तुम्हें सब्र करना पड़ेगा। हर्मिट भी वही बता रहा था। किंग ऑफ अर्थ इस व्यक्ति के कठोरता को भी दिखाता है कि ये व्यक्ति थोड़ा सा अपने आप में जो है स्टेबल, स्टेबिलिटी चाह रहा है, ये व्यक्ति थोड़ा ठहराव चाह रहा है, ये व्यक्ति थोड़ा सा अपने आप को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा है। इसी वजह से बहुत सारा समय ये व्यक्ति ले रहा है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि इसके अंदर आपके लिए मन, इसके मन के अंदर आपके लिए प्यार वाली फीलिंग्स ही नहीं है। अगर प्यार वाली फीलिंग्स नहीं होती गाइज तो ये व्यक्ति जो है आपको मांग नहीं रहा होता। अगर प्यार वाली फीलिंग्स नहीं होती तो यहाँ पर इस व्यक्ति को फोर ऑफ वाटर, यानी कि फोर ऑफ वाटर का मतलब क्या होता है? फोर ऑफ वाटर का मतलब होता है जो है उस पर इच्छा नहीं है, जो है पॉकेट के अंदर, जो है जिंदगी में, जो है प्यार करने को, जो है साथ देने को, उन लोगों की जरूरत मुझे नहीं है। फोर ऑफ वाटर का मतलब ही होता है मुझे अब कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं तब तक कुछ चीज़ पाना नहीं चाहता जब तक मैं खुद जो है स्टेबल नहीं हो जाता, मैं खुद अपने फैसले लेने के लायक नहीं हो जाता। मुझे अब किसी चीज़ में भी जो है इच्छाएं अब मेरी ख़त्म हो चुकी है। इच्छाएं ख़त्म होने वाली और किसी और चीज़ को पाने की इच्छाओं वाली एनर्जी होती है फोर ऑफ वाटर। तो इसकी इच्छाओं में क्या शामिल है, ये किस चीज़ को पाना चाह रहा है और किस चीज़ को ठुकरा रहा है? तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये व्यक्ति उन लोगों को ठुकरा रहा है जिन लोगों की हमेशा इसने सुनी है, जिन लोगों पर हमेशा इसने ट्रस्ट किया है, जिन लोगों पर हमेशा इस व्यक्ति का भरोसा रहा है आपके अलावा। आप पर नहीं किया, कभी नहीं किया। आप, आपके सामने तो हमेशा यही डर डर डर, मैं डरा हुआ हूँ, मैं कर नहीं पा रहा हूँ, मुझसे नहीं हो पा रहा है, हम नहीं हो, नहीं साथ चल पाएंगे, जी नहीं पाएंगे, रिश्ता नहीं बना पाएंगे, कमिटमेंट नहीं दे पाऊंगा, मैरिज नहीं कर पाऊंगा, अरे यार छोड़ो, हम दोनों का रिश्ता हो नहीं सकता, तुम्हें अपने बारे में सोचना है, मुझे अपने बारे में सोचना है। इन चीज़ों ने जो है आपको कहीं ना कहीं कमज़ोर कर दिया है इस व्यक्ति के ना ने। मून हमेशा ना की एनर्जी होती है, आप जानते हो ना इस बात को, जो हर चीज़ में जो है ना कर, कहता है, नो कहता है, डरता है, डर से निकल ही नहीं पाता। तो इस व्यक्ति ने हमेशा आपके साथ वही किया जो आपने कभी भी इससे उम्मीद नहीं रखी थी, और इस व्यक्ति ने हमेशा वही किया जो दूसरों ने इसे समझाया है, करने के लिए कहा है, यानी कि five of air, five of swords की एनर्जी होती है। तो ये व्यक्ति जो है अब क्या चाह रहा है, ये व्यक्ति उन लोगों से तो लड़ रहा है, उन लोगों से झगड़ रहा है, उन परिस्थितियों से अकेला ही जूझ रहा है, कोशिश भी कर रहा है कि सबके खिलाफ हो जाए, कोशिश भी इसकी लगी हुई है कि दूसरों की अब ये व्यक्ति बिल्कुल ना सुने, दूसरों को जवाब देना सीख गया है ये व्यक्ति, दूसरों को ना कहना सीख गया है ये व्यक्ति, दूसरों के डिसीजंस को ये व्यक्ति अब एक्सेप्ट नहीं कर रहा। फाइव ऑफ एयर जो है हमेशा लड़ाई वाली एनर्जी, दूसरों के खिलाफ जाने वाली एनर्जी, और साथ ही साथ लाइफ में जो है ग्रो ना हो पाने वाली एनर्जी होती है, यानी कि प्रॉब्लम्स बहुत है लाइफ में। और प्रॉब्लम्स कौन खड़े कर रहा है यहाँ पर?
वही लोग जो इस व्यक्ति को आपसे अलग करने के पीछे के जिम्मेदार हैं, समझ गए। वही लोग जो है इनसे लड़ रहे हैं, ये उन लोगों से लड़ रहा है अपने हक और अधिकार के लिए। स्टार का कार्ड बता रहा है क्या चाहिए इस व्यक्ति को, आप चाहिए इस व्यक्ति को, है ना। इस व्यक्ति को बस ये चाहिए कि मुझे अपना विश पूरा करने दो, मुझे अपनी इच्छा पूरी करने दो, मुझे जो है चाहिए वो चाहिए मुझे जो इंसान मेरे साथ कल तक तो था, पर मैं उस व्यक्ति को पहचान नहीं पाया, मैंने जो है उसके साथ रिश्ता गंवा दिया। तो आज इस व्यक्ति की विश क्या है, ये क्या मांग रहा है? ये मांग रहा है कि मुझ में हिम्मत आए, ये मांग रहा है कि मैं बोलने की हिम्मत कर पाऊँ, मैं कमिटमेंट देने की हिम्मत कर पाऊँ, मैं उस इंसान का भरोसा जो तोड़ चुका हूँ उस भरोसे को जो है मैं वापस जो है गेन कर सकूँ, कमा सकूँ। ये व्यक्ति आपसे अपने सारे सीक्रेट्स जो है उगलना चाहता है पाइल नंबर टू। ये व्यक्ति अपने मन की बहुत सारी बातें आपको बताना चाहता है, साथ ही साथ ये व्यक्ति इस हारे हुए रिलेशनशिप को पाना चाहता है। यही वो एनर्जी है जो ये व्यक्ति ईश्वर से मांग रहा है। पहला, मून हट जाए, यानी कि दिल की सारी जो भी डर की फीलिंग है, जो भी डर है, जो भी प्रॉब्लम्स है, कॉम्प्लिकेशंस है, रास्ते सही नहीं है, आप दोनों के बीच में रुकावटें हैं, बोलने की मनसा है, खुलने की मनसा है आपके सामने, वो कर नहीं पा रहा, तो मून को हटाकर ये व्यक्ति आपके साथ स्टार चाह रहा है, यानी कि मन्नतों को पूरा करना ये व्यक्ति चाह रहा है। क्यों? क्योंकि इनकी होप्स, इनकी डिजायर्स, इनके पास जो ऑप्शंस है, उन ऑप्शंस ने इस व्यक्ति को वो खुशियाँ नहीं दी है जो कभी आपके साथ इसको मिला करती थी। समझ गए? तो ग्रहण हटेगा, बिल्कुल हटेगा, क्योंकि स्टार आ चुका है। और मैंने आपसे कहा है कि ये दोनों ही जो सितारे हैं या जो दोनों ही जो ग्रह हैं वो एक रीडिंग में कभी भी नहीं हो सकते, एक को जाना पड़ता है ताकि दूसरा आ सके। तो अगर अभी तक आप दोनों के रिलेशनशिप में मून है, मून का राज था, मून का दबाव था, मून का प्रेशर था, ग्रहण था, चीज़ें छुपी थी, चीज़ें सामने नहीं आ पा रही थी, तो स्टार उसे अब जो है हटा रहा है आप और इनके रिलेशनशिप में। तो क्या ये व्यक्ति आपसे नाराज़ है? नहीं। जो व्यक्ति ईश्वर के पास गया होगा तो वो अपनी गलतियों की वजह से गया होगा, आपकी गलतियों से जो है इस व्यक्ति का कोई लेना देना नहीं है। ये व्यक्ति तो खुद पछता रहा है कि मैंने क्यों इस रिलेशनशिप को गंवा दिया, मैं क्यों फेल हो गया, या मैं इस एग्ज़ाम को या इस रिलेशनशिप का जो एग्ज़ाम था उसे मैं क्यों पास नहीं कर पाया, मैं अकेला पड़ चुका हूँ। तो इसीलिए ये व्यक्ति आपसे बिल्कुल भी नाराज़ नहीं है। जितनी भी नाराज़गी है या तो ये लोगों के ऊपर है जिनके साथ मिलकर इस व्यक्ति ने आपको दर्द दिया है ना, या फिर ये नाराज़गी इनकी खुद को लेकर है कि जब मेरे पास था तब मैंने उस व्यक्ति की कभी वैल्यू नहीं समझी, मैं कठोर बना रहा, मैं अपने डिसीजंस में जो है टस से मस नहीं हुआ, है ना, मैंने कभी भी भावनाओं में बहने की कोशिश नहीं की, मैंने जो है सच्चाई को कभी भी एक्सेप्ट करने की कोशिश नहीं की, मैं जो है हमेशा खौफ के साए में जिया हूँ, पर मैं जो है अब इससे आज़ादी मुक्ति पाना चाहता हूँ। तो स्लो है, डेफिनेटली स्लो होगा इस व्यक्ति का जो भी एक्शन है, क्योंकि हर्मिट स्लो किंग ऑफ अर्थ स्लो यहाँ पर है ना, पर होगा तो चमत्कार होगा। ये भी आप मैं आपसे मैं कह दूं कि जब ये व्यक्ति आएगा तो चमत्कार के रूप में ही आएगा, आपकी और इनकी विशेष को पूरी करता हुआ ही ये व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में लौटेगा। तो चलिए देखते हैं इस डेक से। थ्री ऑफ पेंटिकल्स आएगा। गाइस मैंने आपसे कहा था कि इसकी नाराज़गी कब तक ख़त्म होगी, तो ऐसे भी ये अभी तो रू-, रूठना स्टार्ट हो चुका है ना। जो भी आप दोनों के बीच में थर्ड पार्टी का जो, जो भी यहाँ पर है चल रहा है, दिख रहा है, काम, काम की व्यस्तता है, काम के सिलसिले में आपसे जो है रिलेशनशिप तोड़ा है, या फिर पैसों के लिए रिलेशनशिप तोड़ा है, या किसी के पास जाने के लिए आपके साथ रिलेशनशिप तोड़ा है, जो भी है ये व्यक्ति डेफिनेटली कम बैक होगा ही। यहाँ पर three of pentacles come back को दिखाता है। इस व्यक्ति को आपके पास आना ही होगा ताकि आपके साथ वो पहले जैसा अंडरस्टैंडिंग वाला रिलेशनशिप ये व्यक्ति बना सके। समझ आ चुका है इस व्यक्ति को कि उनके साथ इसका कोई भी फ़ायदा नहीं है, उन लोगों के साथ इसकी कोई भी प्रोग्रेस नहीं है, उन लोगों के साथ इसका कभी भी सक्सेस हो नहीं सकता। ये लोग बस इस व्यक्ति को अपना अपने अंडर में रखकर इनसे बस काम निकलवाना चाहते हैं। इस व्यक्ति को ये सारी चीज़ें समझ में आ चुकी हैं, तभी ये व्यक्ति कम बैक करेगा आपके लाइफ में ताकि आपकी पार्टनरशिप इसे हासिल हो सके। टेन ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर आया है। तो पहले अगर आपको थोड़ा सा मैं जानकारी दे दूँ कि कैसे आ रहा है। पहले तो मैं देख रही हूँ कि थर्ड पार्टी को छोड़कर आ रहा है, उन कनेक्शंस को छोड़कर आ रहा है, डिस्कनेक्ट होकर आ रहा है। और उसके बाद मैं देख रही हूँ कि आपका और इनका जो रिलेशनशिप है उसमें जितने भी अभी जो जो लोग प्रेशर दे रहे हैं ना, अलग होने के लिए प्रेशर दे रहे हैं, आप दोनों को जुदा करवाने के लिए प्रेशर दे रहे हैं, आपके पर्सन को आपके खिलाफ और आपको शायद इनके खिलाफ बहुत सारी चीज़ों का जो है भड़काना यहाँ पर नजर आता है। बाद में मैं देख रही हूँ कि सारे के सारे जो भी नेगेटिव लोग हैं वो भी जो है आप दोनों के इस प्यार को, इस प्यार में, इस रिलेशनशिप में शामिल होते हुए नजर आए हैं। उनका आशीर्वाद भी इस रिश्ते में मिलता हुआ नजर आया है। आप दोनों की एक बहुत ही सक्सेसफुल फैमिली यहाँ पर बनती हुई नजर आई है, क्योंकि टेन ऑफ पेंटिकल्स प्यार, परिवार, बच्चे के साथ साथ धन और संपत्ति और बहुत सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट होने वाली एनर्जी होती है। ठीक है, यानी कि इस इंसान के साथ आपका बहुत ही सक्सेसफुल रिलेशनशिप यहाँ पर बनता हुआ दिखा है। आपको भी ये व्यक्ति हासिल करेगा, साथ ही साथ आपके साथ साथ ये व्यक्ति बहुत धन भी कमाएगा, बहुत पैसे भी कमाएगा ऐसा। और शायद इसी पैसे रुपए को देखकर ही मैं देख रही हूँ कि जो दूसरे लोग आज यहाँ पर तकलीफ़ देने की कोशिश कर रहे हैं, वो लोग भी झुककर जो है आप दोनों की ही ज़िंदगी में वापस शामिल होते हुए नज़र आए हैं, यानी कि जॉइंट फैमिली वाला रिलेशनशिप यहाँ पर बनता हुआ नज़र आया है। तो चलिए देखते हैं आपके लिए एक गाइडेंस क्या है। रेस्ट एंड रिकॉन्सिडर, तो एक बार सोच लीजिए गाइस, पहले खुद का आराम दीजिए, दुनिया के भीड़ भाड़ से दूर हो जाइए, खुद के दिमाग पर ज़्यादा प्रेशर मत दीजिए, शांत रहिए, शांत होकर एक बार सोचिए कि आपके साथ जो हुआ, जिसने जो किया वो क्यों किया, आपके साथ ऐसा क्यों हुआ, क्या आपने भी कभी किसी के दिल को तोड़ा था, या आपके आपके आपने भी जो है आपसे भी कभी कोई गलती हो गई थी, है ना। क्या पता ये व्यक्ति जो आज आपसे दूर है, जो आपसे अलग है, जो आपके आपसे जो है कनेक्शन तोड़ कर गया है, क्या आपने भी जो है इस व्यक्ति को थोड़ा सा मजबूर किया था, या इस व्यक्ति को आपने समझने की कोशिश नहीं की कि ये व्यक्ति जो कर रहा है वो क्यों कर रहा है, है ना। तो आपको भी जो है थोड़ा सा अपने दिमाग को, अपने शरीर को रेस्ट करके आराम देकर सोचना है। इन तमाम चीज़ों के बारे में आपको एक बार खुलकर सोचना है कि गलती कहाँ से हुई, क्या मेरे से हुई, क्या मैं गलत था, या ये व्यक्ति गलत था, या इस व्यक्ति का समय गलत था, या हम दोनों के रिश्ते का जो है समय गलत था, है ना। ये आपको एक बार अच्छे से सोचना है, अपनी भी कमी कमजोरियों को हमें इंसान को देखना है। Joy, you delight in the love of life and bring a spirit of fun to all that you do. तो थोड़ा सा मुस्कुराइए, थोड़ा सा हंसिए, थोड़ा सा खिलखिलाइए। आपके अंदर वो है कि ना आप लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट ला सकते हो, आप किसी के मुस्कान की वजह आप बन सकते हो। आप जो है ना इतना जिंदा दिल इंसान थे, अब थे ही कहूँगी मैं, क्योंकि अब तो आपकी जो, जो है नैया यहाँ पर डूबी हुई नजर आती है। मुस्कुराना तो छोड़ दो, दूसरों की ज़िंदगी को खुश करना तो अलग बात है, आप खुद अपनी ज़िंदगी में वो वो जॉय, वो खुशियों का एहसास आप नहीं कर पा रही हो, आपकी ज़िंदगी ऐसी हो गई है। तो ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि खुद की ज़िंदगी को तो तुमने जैसे जिया है जिया है, जाकर दूसरों की ज़िंदगी में थोड़ी सी खुशियाँ भरने की कोशिश आपको करनी है, क्योंकि आप में वो है, आप कर सकते हो ये, है ना। तो and bring a spirit to of fun to all that you do. आप जो भी करते हो मन से करो, खुश होकर करो गाइस, ठीक है, उदास होकर कुछ भी मत करना। जिंदगी ऐसे ही ऐसे ही चलती है, जिंदगी जीने का तरीका यही है। चलिए देखते हैं कि लॉर्ड कृष्णा की तरफ से आपके लिए एक एडवाइस क्या है।
Eternal bond, <clears throat> merge yourself in him and you will find a lifetime of joy and eternal bliss. तो थोड़ा सा ईश्वर में आपको जो है घुलने के लिए कहा गया है, ईश्वर में समर्पित होने के लिए आपको कहा गया है। आपको थोड़ा सा जो है स्पिरिचुअल होना है। शायद वो खुशियाँ जो आपको इंसान नहीं दे पा रहे हैं, वो खुशियाँ जो दुनिया की दौलत आपको नहीं दे पा रही, क्या पता आप जब ईश्वर के पास जाओ, ईश्वर के साथ आपका कनेक्शन बने, आप ईश्वर को ढूंढो, तो क्या पता वो खुशियाँ आपको वहाँ पर मिल जाए। तो ईश्वर के साथ जो है आपको रिश्ता बनाने के लिए यहाँ पर कहा गया है। एक मैसेज आपके पर्सन की तरफ से मैं लेती हूँ। I am starting to understand our connection. देखिए अंडरस्टैंडिंग का जो वर्ड है दो बार आ गया आज रीडिंग में। आ, कुछ देर पहले भी अंडरस्टैंडिंग का कार्ड आया था। अंडरस्टैंडिंग था, इस व्यक्ति को आप बहुत अंडरस्टैंड करते थे, समझते थे, पर ये व्यक्ति नहीं कर पाया। ये इनकी प्रॉब्लम है, ये इनकी समस्या है। पर अब आया है ये व्यक्ति आपके शरण में, ये व्यक्ति अब आपको समझ रहा है, आपको आपसे भी ज़्यादा कनेक्शन की वैल्यू समझ रहा है, रिश्ते की कदर समझ रहा है। तो धीरे धीरे हर्मिट इस व्यक्ति को पहचान करवा रहा है आप दोनों के रिलेशनशिप को, है ना। तो ये था इनका संदेश आपके लिए और ये थी इस व्यक्ति की रीडिंग आपके लिए। क्या ये नाराज़ है आपसे और नाराज़गी कब तक ख़त्म होगी? तो नाराज़गी खुद से ही नज़र आई है, गलती खुद की ही नज़र आई है, दूसरों पर ज़्यादा भरोसा करना इस व्यक्ति पर भारी पड़ गया, यही नज़र आया है। तो उनका प्रायश्चित ये व्यक्ति कर रहा है, स्पिरिचुअल भी हो रहा है, रिश्ते को भी समझ रहा है और आने वाले दिनों में भी ये व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में डेफिनेटली आएगा। क्या लेकर आएगा? आप, आपके लिए ढेर सारा विश लेकर आएगा ये व्यक्ति, आपके विशेष को पूरा करने के लिए आएगा ये व्यक्ति। और जिस दुनिया ने आप दोनों को जो है अलग करवाया था, उन्हीं, उनके ही नाक के नीचे से ये व्यक्ति आपको अपना बनाएगा। टेन ऑफ पेंटिकल्स इसे ही हम कहते हैं, है ना। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई गाइस तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।